Digital Infrastructure से अब सरकार और Citizens के बीच Engagement का तरीका बदल गया है सरकार तक पहुँच अब Privilege नहीं बलकि Practice हो गई है सामान्य से सामान्य व्यक्ति भी सीधे सरकार से संबाद कर रहा है सरकार के काम करने के तरीकों की जो तस्वीर पहले आपके दिमाग में थी वो अब बदल चुकी है अब सरकारी दप्तरों में फाइल रोक कर रखने का कल्चर नहीं है बलकि जो काम सालों से अटका पड़ा है उस से पूरा करने पर जोर है आज भारत में बिजनेस करना आसान हो गया है 42 रैंक्स की छलांग लगा कर भारत इस अब डूइंग बिजनेस में पहली बार टॉप हंडिड में आया है देश की इंडारेक्ट टैक्स रिजिम में किये गए एतियासिक रिफार्म जी एस्टी को उद्योग जगत अपने जीवन का हिस्सा बना रहा है देश के टैक्स बेज में अभूत पुरव वृद्धी हो रही है और बिजनेस मेंड जो पहले तरह तरह के चेक नाकों से परिशान रहते थे अब टैंशन फ्री हो गए है सोचल वैलफेर के लिए जैम इन तीनों को मिला कर डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर व्यवस्ता बनाई गई है और इससे वैलफेर स्कीम का सीधा लाप उनको मिल रहा है जिनको मिलना चाहिए आपको जान करके खुशी होगी इस एक मात्रियोजना से 83,000 करोड रुपिये 83,000 करोड रुपीज यानि की 12 बिलियन डॉलर से भी जादा रुपिया जो गलत हाथों में जाता था लीख हो जाता था वो सारा का सारा धन बच गया है